हेलो फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए GSECL के डिपार्टमेंट से जॉब अपडेट्स लेकर आई हूँ। यहाँ पर प्लांट अटेंडेंट, जूनियर असिस्टेंट और अन्य पदों पे वैकेंसी आई है। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दें और आप हमारे चैनल पे नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ऐसे ही जॉब अपडेट्स को पाने के लिए। चलिए दोस्तों, देख लेते हैं इस वैकेंसी के डिटेल्स के बारे में। दोस्तों, इस वैकेंसी के लिए ऑर्गेनाइजेशन का नाम Gujarat state electricity corporation limited है। एप्लीकेशन मोड ऑनलाइन है। पोस्ट वाइज वैकेंसी की बात करें तो plant attendant grade one electrical के लिए 85 पोस्ट है। Plant attendant grade one mechanical के लिए 68 पोस्ट है। विद्युत सहायक जूनियर असिस्टेंट के लिए 40 पोस्ट है। विद्युत सहायक जूनियर इंजीनियर इन्वायरमेंट के लिए 2 पोस्ट है। लैब टेस्टर के लिए 5 पोस्ट है। इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक के लिए 40 पोस्ट है। डेप्यूटी सुपरिटेंडेंट के लिए 10 पोस्ट है। लेबर वेलफेयर ऑफिसर के लिए 3 पोस्ट है। अकाउंट ऑफिसर के लिए 6 पोस्ट है। दोस्तों, यहाँ पर कुल पदों की संख्या दो सौ उनसठ है। सैलरी आपको मिल जाएगी सत्रह हज़ार पाँच सौ रुपये से लेके एक लाख पंद्रह हज़ार आठ सौ रुपये पर मंथ की। इस जॉब के लिए जनरल के लिए maximum age limit thirty six years है। ओबीसी के लिए maximum age limit thirty nine years है। वहीं एस सी एस टी के लिए maximum age limit forty one years है। दोस्तों, इस वैकेंसी के एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो प्लांट अटेंडेंट इलेक्ट्रिकल के लिए डिप्लोमा इन इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग वाले कैंडिडेट अप्लाई करेंगे। वहीं प्लांट अटेंडेंट मैकेनिकल के लिए डिप्लोमा इन मैकेनिकल इंजीनियरिंग वाले कैंडिडेट अप्लाई करेंगे। विद्युत सहायक जूनियर असिस्टेंट के लिए कोई भी ग्रेजुएट कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है। विद्युत सहायक जूनियर इंजीनियर इन्वायरमेंट के लिए बी या बीटेक इन्वायरमेंट वाले कैंडिडेट अप्लाई करेंगे। लैब टेस्टर के लिए बीएससी केमिस्ट्री वाले कैंडिडेट अप्लाई करेंगे। इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक के लिए diploma in instrumentation and control वाले कैंडिडेट अप्लाई करेंगे। डेप्यूटी सुपरिटेंडेंट के लिए CA, ICWA, PG degree, MBA finance, MCom accounts finance वाले कैंडिडेट अप्लाई करेंगे। इसके साथ ही दो साल का एक्सपीरियंस भी मांगा गया है। लेबर वेलफेयर ऑफिसर के लिए PG degree in social work, labour welfare वाले कैंडिडेट अप्लाई करेंगे। अकाउंट्स ऑफिसर के लिए सीए, आईसीडब्ल्यूए और दो साल के एक्सपीरियंस वाले कैंडिडेट अप्लाई करेंगे। दोस्तों, इस वैकेंसी का सिलेक्शन प्रोसेस रिटन टेस्ट और इंटरव्यू पे बेस्ड होगा। जनरल एसईबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए एप्लीकेशन फ़ी पाँच सौ रुपये है। वहीं पर S C S T P W D के लिए एप्लीकेशन फ़ी दो सौ पचास रुपये है। जॉब लोकेशन गुजरात है। दोस्तों, इस वैकेंसी के लिए तीन जनवरी 2023 से ऑनलाइन अप्लाई स्टार्ट हो चुका है। अप्लाई करने का लास्ट डेट तेईस जनवरी 2023 है। अप्लाई करने का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन, इसके साथ ही पहले कमेंट में भी मिल जाएगा। दोस्तों, अप्लाई करने से पहले आप इस वैकेंसी की नोटिफिकेशन को पढ़ना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।